कि गुजरात में आने के बाद मैंने महसूस किया कि यहां का हिंदू मैंने कभी भी कितना डरा हुआ नहीं देखा मैं पहले गुजरात में जब आई तो करणावती आई जिसको आज का लांदा बार कहते हैं उसके बाद मैं इधार आई तो दो दिन में मेरा व्यू जो है जो परसों था वो और स्ट्रेंटन हुआ कि गुजरात एक फियर स्ट्रिकन स्टेट हो गया है भैसे भरा हुआ यह नरंद्र मूदी की देन है हिंदू समाज की रक्षा की जो व्यक्ति बात करता है आज कितने हिंदू है जो बास्तों में कहीं से भी किसी मामले में इन्वाल नहीं थी लेकिन उनके उपर केस चल रहे हैं उनकी कोई आज तक कोई पूछ परक नहीं हुई कि क्या तुम कभी इन निर्दोष लोगों के लिए खड़े होने के लिए तैयार हुए सुप्रीम कोट में जो लोग दोशी है उनको तो फासी होनी चाहिए लेकर जो बेकसूर लोग फसे हैं इन मामलों में क्या उनके बारे में कभी नरेंद्र मोदी ने फिकर की कभी अपने म नहीं लग रहा हो तो हिंदुक्त का एजेंडा और विकास का एजेंडा यह दो बाते हैं जो प्रोजेक्शन पूरे देश में नरेंद्र भोदी जी ने अपना करने की कोशिस किये मैं अपने मोटा भाई को मोटा भाई कहती रही हूं मैं उनको 73 से जानती हूं मुझे उनके वाध कर रहे हैं वह फर्जी है वह जो बिपी येल का दावा कर रहे हैं कि बलो पावर्टी लाइन लोगों की संख्या गटी है मैं नरण्वोदी को कहूंगी कि मेरे साथ वे एक डाओं में चलें जहां बीपी या बनी है और मैं उनको बताऊंगी कि वह लिस्ट कितनी फर् ही है कि गुजरात इन पास सालों में दुगना करशदार हुआ है गुजरात के उपर जितना पहले ड्राफ ओवर ड्राफ्ट इन था ठीक दुगना हो गया है तो विकास कहां हुआ विनाश हुआ इस तरी भी असुरक्षित हुई और हिंदू और मुसल्मान दोनों भाइबीत सब्सक्राइब दोनों ही नहीं मिले को विनाश पुरुष से मुक्ति दिलाई जाए भाजय पाकी थी 89 तक कि लोग हमको चुम्टे से भी चुना नहीं चाहते थे चुम्तित साधू को डरा नहीं सकते आप लेकिन साधू भी समाज के लिए अपना कंसरन तो रखता है और वर पुजरात में नहीं देखा कभी मैं तो आश्यरी चकिर हूं कि यह नरेंदनोदी नी क्या कर दिया इसलिए मैंने उनका नाम विकास पुरुष की विनाश पुरुष इसलिए तो रखा है मुझे लगता है कि मोदी को जो बहुत बड़ा बना दिया है यह मीडिया ने गुब